सही लोग का क्राइटीरिया क्या है हमने बार बार कहा है कि सही लोगों का क्राइटीरिया यह नहीं है कि वो बहुत बड़े डिग्री धारक हो सही लोगों की क्राइटीरिया यह है कि समाज किसको सही मानता है प्रस निये नहीं कि वो नाइंत पास नहीं है क्योंकि कई बार पर पास पास नहीं करते हैं तो आपकी योगिता से बढ़कर ये इस बात को दिखाता है कि शिक्षा को प्रत्यासी चार खड़े है जन्सुराज के आप उनके बारे में समाज में जाकर पूछ लिए वो बालू माफिया नहीं है वो किसी बड़े बाप के लड़के नहीं है उनके म जन्ता दल के नेता तेजस्वी यादव और जन्सुराज पार्टी प्रमुख प्रशान किशोर के बीच शिक्षा मुद्दा बना हुआ था जिसको लेकर एक बार फिर दोनों के बीच बहस शुरू हो सकती है दरसल हाल ही में प्रशान किशोर ने शिक्षा को लेकर जरिये पर सवाल उठाया है रहकर कुछ काम किया है अगर जो लोग ये कह रहे है इस परिपेक्ष में कि मैंने तेजस्वी जी के नवा पास नहीं होने की बात उठाई है तो मैं बार बार कहता रहा हूं कि सवाल यह नहीं है प्रसम यह नहीं कि वो नाइंत पास नहीं है क्योंकि कई बार परिस्थिती वस आपकी जो परिवारिक समाजिक आर्थिक इस्थिती है उसके वज़े से आपको संभव है कि आपके पास कोई बड़ी डिग्री नहीं हो लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आपने समाज में कुछ काम न किया हो दूसरी बात कि तेश्वी जी उनके माबाप मुख्यमंत्री रहें जिनके माबाप मुख्यमंत्री हैं मुख्यमंत्री के बेटे होने के बावजूद अगर आप नवी क्लास पास नहीं करते हैं तो आपकी योगिता से बढ़कर यह इस बात को दिखाता है कि शिक्षा को लेकर आपका नजरिया क्या है शि देश दुनिया के तमाम खबरों के लिए देखते रहें पंजाबकेसरी.com साथ हें कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दे